गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, तो कैसे हो आप सभी? आई होप कि आप सभी लोग अच्छे ही होंगे। तो फ्रेंड्स, जैसा कि हमने लास्ट एपिसोड में देखा था कि हमारा हीरो Zheng उस जंगल में डीमन लॉर्ड क्यूसी के इल्यूजन से लड़ने में वहाँ इतना ज्यादा खो जाता है कि उसे वहाँ खुद के ऊपर कंट्रोल ही नहीं रहता है। पर तभी वहाँ पर वो आइस गर्ल आकर Zheng को बेकाबू देख उसके साथ साथ वहाँ की पूरी जगह को भी रोक देती है। अब आगे जहाँ हम इस एपिसोड की शुरुआत में उसी आइस गर्ल को देखते हैं जिसके पास से जाओ डई की ही तरह की एक बटरफ्लाई बाहर आ सीधा वहाँ Zheng के स्वॉर्ड पर बैठ उसे वहाँ पूरी तरह से बर्फ में जमा देती है। पर कुछ ही देर बाद Zheng वहाँ उस बर्फ को तोड़ नीचे आ जाता है। पर तभी वो वहाँ अपने सामने आइस गर्ल को देख उसे वहाँ ग्रीट करते हुए उससे कहता है कि मैं क्लियर इसका सेक्ट का Luo Zheng हूँ और मुझे यहाँ इस इल्यूजन से बाहर निकालने के लिए आपका थैंक यू. पर क्या मैं जान सकता हूँ आपका नाम क्या है? अब यह सुन वो आइस गर्ल वहाँ कहती है कि मेरा नाम डई है और तुम मुझे सीनियर ब्रदर डई कहकर बुला सकती हो। अब यह सुनते ही Zheng वहाँ काफी ज्यादा हैरान हो जाता है कि एक लड़की खुद को सीनियर ब्रदर क्यों कह रही है। जिसके बाद वो गर्ल वहाँ झूठ का कहने लगती है कि मुझे यहाँ तुम्हारी मदद करने में मेरे यहाँ काफी ज्यादा एनर्जी यूज हो गई है, इसीलिए अब आगे तुम्हें खुद ही यहाँ उन सभी वुड मॉन्स्टर को संभालना होगा। अब इतना कहते ही हम वहाँ देख पाते हैं कि Zheng के पीछे वो वुड मॉन्स्टर आ चुके होते हैं। अब यह देख कर Zheng भी वहाँ उन सभी वुड मॉन्स्टर से लड़ने के लिए तैयार हो जाता है, जहाँ अब वो वुड मॉन्स्टर उन लोगों को चारों तरफ से घेर लेते हैं और अपनी खतरनाक बेलों की मदद से उन दोनों के ऊपर अटैक कर देते हैं। अब यह देखते ही हमारा हीरो Zheng वहाँ अपनी स्वॉर्ड की मदद से उन सभी के सभी बेलों को वहाँ एक ही झटके में काट उन्हें वहाँ डिस्ट्रॉय कर देता है। जिसके बाद वहाँ Zheng अपनी स्वॉर्ड को काफी सारे स्वॉर्ड में चेंज कर उन सभी के सभी वुड मॉन्स्टर के ऊपर सीधा पावरफुल सा थंडर अटैक कर उन्हें वहाँ डिस्ट्रॉय कर देता है। के बाद वो वहाँ मिस डई से कहता है कि तुम मेरे पीछे आओ। जिसके बाद वो दोनों इस जगह से भागते हुए यहाँ से आगे की ओर जाने लगते हैं, पर फिर भी वो खतरनाक बेले उन पर पीछे से अटैक पर अटैक किए जा रही होती है। जिसके बाद मिस डई वहाँ अपने मन में सोचते हुए कहती है कि मैं Luo Zheng को इस तरह से यहाँ से बाहर जाने नहीं दे सकती हूँ, क्योंकि अभी मुझे उस पर यहाँ यकीन नहीं हुआ है कि वो यहाँ सच में उस स्पेस टेक्निक का यूज करना जानता भी है या नहीं, इसलिए मुझे यहाँ उसे स्पेस टेक्निक का यूज करने के लिए मजबूर करना होगा। पर तभी इतने में ही वहाँ कुछ बेले सीधा Zheng के ऊपर अटैक कर देती हैं। अब यह देखते ही मिस डई वहाँ कहती है कि Zheng मैं तुम्हारी मदद कर रही हूँ। अब इतना कहते ही वो वहाँ जानबूझकर उन बेलों पर अटैक ना करके सीधा वहाँ Zheng के पैरों पर ही अटैक कर उसे वहाँ बर्फ में जमा देती है। अब इस वजह से Zheng वहाँ काफी बुरी तरह से फंस जाता है, पर फिर भी वो वहाँ अपनी पावर ऑफ स्टार टेक्निक का यूज कर उन बेलों को वहाँ डिस्ट्रॉय कर देता है। तभी अब Zheng के नीचे आने के बाद मिस डई वहाँ उससे कहने लगती है कि मुझे माफ कर दो, दरअसल मैं काफी ज्यादा घबरा गई थी, इसलिए गलती से वो अटैक सीधा तुम्हारे पैरों पर ही जाकर लग गई। पर तभी Zheng को वहाँ कुछ महसूस हो जाता है और वो इधर उधर देखने लग जाता है, इसलिए वो वहाँ मिस डई के बातों पर ज्यादा ध्यान नहीं दे पाता। पर फिर भी मिस डई वहाँ फिर से कहने लगती है, क्या तुम मुझसे अभी भी नाराज हो?
अब जैंग मिस डई को वहाँ शांत करने के लिए उससे कह देता है कि कोई बात नहीं, मैं ठीक हूँ, पर अब दोबारा तुम मेरी मदद करने की कोशिश मत करना, मैं खुद ही खुद की मदद कर सकता हूँ। तभी अब वो दोनों वापस से आगे की ओर बढ़ने लगती हैं, जिस पर मिस डई वहाँ अपने मन में सोचते हुए कहती है कि मुझे अभी भी पता नहीं है कि जैंग के पास और कैसे कैसे टेक्निक्स हैं, इसलिए मुझे उसे पता करने के लिए कुछ करना होगा। अब इतना कहते ही वो वहाँ अपने पास से किसी तरह की लिक्विड को बाहर निकाल उन मरी हुई बेलों के ऊपर ही फेंक देती है, जिस वजह से वो बेले वहाँ फिर से जिंदा हो सीधा उनकी ओर ही आगे बढ़ मिस डई को ही वहाँ पकड़ लेती है। तभी अब मिस डई वहाँ खुद की पावर को छुपाते हुए इसके लिए जैंग से मदद मांगने लगती है ताकि वो उसके टेक्निक्स को देख सके। अब यह देखते ही जैंग वहाँ अपनी स्वॉर्ड को बाहर निकाल सीधा उन बेलों को वहाँ काट मिस डई को बचा लेता है, जिस पर वो वहाँ जैंग को इसके लिए थैंक यू कहती है और ऐसे नाटक करने लगती है कि वो काफी ज्यादा घायल हो चुकी है। पर तभी इतने में ही वहाँ वो बहुत सारी खतरनाक बेले जैंग और मिस डई को चारों तरफ से घेर उन दोनों को वहाँ कैद कर लेती है। अब यह देख वो दोनों ही वहाँ काफी ज्यादा हैरान हो जाते हैं। पर तभी इतने में ही वहाँ वो बेले जैंग पर अटैक पर अटैक करना शुरू कर देती है। अब यह देख कर जैंग उन सभी बेलों को वहाँ अपनी स्वॉर्ड की मदद से काटते ही जा रहा होता है। साथ ही मिस डई भी वहाँ अपनी आइस पावर का यूज कर उन बेलों को वहाँ बर्फ में जमा रही होती है, जिसके बाद वो वहाँ जैंग से कहती है कि हम यहाँ इन बेलों को इस तरह से काट काट कर नहीं मार सकते हैं, बल्कि इन्हें सिर्फ फायर स्पिरिट की ही मदद से डिस्ट्रॉय किया जा सकता है और अगर हम यहाँ इनसे इसी तरह से लड़ते रहेंगे तो हमारी एनर्जी भी सारी खत्म हो जाएगी। पर तभी इतने में ही वहाँ एक बेल सीधा मिस डई के ऊपर अटैक कर देता है, पर यह देखते ही जैंग उसे वहाँ बचा लेता है और उससे वहाँ कहता है अगर तुम्हें इसके बारे में पहले से ही पता था तो, तो तुम्हें मुझे इसके बारे में पहले ही बता देना चाहिए था। अब इतना कहते ही जैंग वहाँ अपनी फायर स्पिरिट टेक्निक का यूज कर उन बेलों के ऊपर सीधा अटैक कर देता है। अब इस वजह से उन सभी बेलों में वहाँ आग लग जाती है और वो बेले वहाँ डिस्ट्रॉय होने लग जाती है। अब यह देखकर वहाँ वो वुड मॉन्स्टर भी हैरान थे, पर तभी अब उन बेलों में आग लगने की वजह से वो वहाँ टूट टूट कर उन वुड मॉन्स्टर के ऊपर ही गिरने लग जाती है। अब इस वजह से उन वुड मॉन्स्टर के ऊपर भी आग लग जाती है और वो सभी के सभी वहाँ मारे जाते हैं। जिसके बाद जैंग वहाँ मिस डई से कहता है कि आपको मुझे उन्हें खत्म करने का तरीका बताने के लिए थैंक यू। पर तभी हम वहाँ देख पाते हैं कि मिस डई इस वजह से वहाँ खुश नहीं बल्कि सैड होती है, क्योंकि जैंग ने अभी तक अपनी स्पेस टेक्निक का यूज नहीं किया था जो उसे देखना था। तभी अब मिस डई वहाँ जैंग से कहती है कि इसकी कोई जरूरत नहीं है, पर मुझे यहाँ उम्मीद नहीं थी कि तुम्हारे पास फायर स्पिरिट की भी टेक्निक होगी। अब इस पर जैंग वहाँ कहता है कि मुझे लगता है आप अभी तक ठीक नहीं हुई हो, इसलिए अब हमें यहाँ से जल्दी से निकलना चाहिए, पर फिर भी तुम यहाँ अपनी चिंता मत करना, मैं तुम्हें यहाँ अच्छे से प्रोटेक्ट कर सकता हूँ। अब ये सुनकर मिस डई कहती है लगता है मैंने यहाँ आकर तुम्हें परेशान कर दिया, क्योंकि अब तुम्हें यहाँ मुझे अच्छे से प्रोटेक्ट करना पड़ेगा। अब इतना कहते ही वो वहाँ अपने मन में सोचते हुए कहती है कि मुझे यकीन नहीं है कि जैंग मेरे सामने स्पेस टेक्निक का यूज कभी नहीं करेगा। जिसके बाद हमारा सीन यहाँ चेंज हो जाता है और हम एक नई सी जगह को देखते हैं जहाँ काफी ऊंचे ऊंचे माउंटेन होते हैं। तभी वहाँ इतनी खतरनाक हवा चलती है कि कुछ डिसाइपल वहाँ उस माउंटेन पर चढ़ते चढ़ते ही उन हवा की वजह से नीचे गिर जाते हैं। तभी अब हमारा हीरो जैंग और मिस डई भी यहाँ पहुँच जाते हैं उस जंगल से निकलकर। तभी अब जैंग उस खतरनाक हवा को देख वहाँ कहता है कि जाहिर है आगे एक रास्ता है, क्योंकि वो डिसाइपल भी वहाँ उन चट्टानों पर चढ़ते चढ़ते ही नीचे गिर गए। पर कहीं ऐसा तो नहीं, पर कहीं ऐसा तो नहीं उन चट्टानों के ऊपर कोई खजाना हो, क्योंकि क्लाउड हॉल के एल्डर ने यहाँ आने से पहले हमें बताया था कि यहाँ जितना खतरा है उतना खजाना भी होगा। जिसके बाद वहाँ जैंग कहता है कि कहीं ये जगह काफी ज्यादा पावरफुल तो नहीं है, क्योंकि कई सारे लोग यहाँ उन खजानों को पाने के लिए अपनी जान खतरे में भी डालने को तैयार हैं। पर तभी अब वहाँ वो क्यूट सी रेड गर्ल आज जैंग से कहती है कि सीनियर जैंग तुम यहाँ तक पहुँच ही गए, पर मैं अब तुम दोनों को इस जगह के बारे में बता देती हूँ कि इन चट्टानों के ऊपर काफी सारे खजाने के बॉक्सेस रखे हुए हैं जो कि लो लेवल से हाई लेवल तक के हैं, जहाँ वो blue red silver golden colour के होते हैं। और जो खजाना का बॉक्स सबसे ऊंची जगह में होता है उसमें उतना ही ज्यादा कीमती खजाना होता है। और मुझे पता चला है कि लिंगयू सेक्ट के एक सीनियर ब्रदर ने ब्लू लेवल के बॉक्स को हासिल किया था, जिसके अंदर उन्हें उसमें एक हाई ग्रेड की फेरी एनर्जी मिली है। वहीं मैंने कई लोगों से यह भी सुना है कि सिल्वर लेवल के बॉक्स के अंदर एक हॉली ट्रेजर रखा हुआ है। अब यह सुनते ही जैंग वहाँ थोड़ा खुश हो जाता है और तभी अब वो क्यूट रेड गर्ल वहाँ जैंग को थोड़ा पटाने की कोशिश करने लगती है, पर जैंग तो उस पर ध्यान भी नहीं देता। अब यह देखकर मिस डई को वहाँ थोड़ी हंसी आ जाती है, जिस पर वो रेड गर्ल उसे देख काफी ज्यादा गुस्सा हो जाती है। पर फिर भी वो वहाँ जैंग को बहलाने की कोशिश करते हुए काफी ज्यादा क्यूट बन जैंग से कहती है कि सीनियर मैंने सुना है कि आपको यहाँ स्पेस टेक्निक का यूज करना आता है, इसलिए मुझे लगता है कि आप काफी ज्यादा पावरफुल हैं और अगर आप यहाँ कोशिश करेंगे तो आपको वो सिल्वर बॉक्स जरूर मिल जाएगा। अब ये सुन जैंग वहाँ उस क्यूट गर्ल को रोकते हुए उससे कहता है, मुझे लगता है तुम्हें यहाँ इसके बारे में कुछ ज्यादा ही अच्छे से पता है, तो फिर तुम खुद ही जाकर उस बॉक्स को क्यों नहीं ले लेती। अब यह सुनकर वो क्यूट गर्ल वहाँ कहती है कि मुझे वहाँ पर जाने से डर लगता है, ऊपर से मैंने अभी तक जितने भी स्किल्स सीखी हैं वो सभी डिफेंस स्किल्स हैं, जिस वजह से मेरी पावर्स उतनी ज्यादा स्ट्रांग नहीं है। इसके बाद वो जैंग को और ज्यादा बहलाते हुए उससे कहती है कि मुझे लगता है सीनियर की पावर्स काफी ज्यादा स्ट्रांग होगी, इसलिए तुम एक हैंडसम सीनियर होने के नाते मुझे भी अपने साथ लेकर वहाँ जरूर चलोगे। और इसी के साथ हमारा ये एपिसोड एंड होता है। फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। Bye bye.